हाय एवरीवन, हमारे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं instant coconut laddu की रेसिपी। ये coconut laddu बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही प्रेस करें बेल आइकन को आने वाली हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो ये लड्डू बनाने के लिए हमने यहाँ पर कोकोनट पाउडर लिया है। हमने यहाँ पर 200 ग्राम के करीब कोकोनट पाउडर लिया है। तो इसमें से हम थोड़ा सा कोकोनट पाउडर अलग रख देंगे। तो इसको हम एक साइड रख देते हैं और बाकी हम लड्डू के लिए तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले हम गैस के ऊपर एक कढ़ाई रख देंगे और इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे देसी घी। आप एक स्पून के करीब देसी घी डाल दें और इसको हल्का सा मेल्ट होने दें। तो घी हमारा यहाँ पर मेल्ट हो चुका है। फिर हम इसमें कोकोनट पाउडर डालेंगे और इसको हम लगातार चलाते हुए दो मिनट तक इसको भून लेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि नारियल में वैसे ही बहुत ज़्यादा ऑयल होता है, तो इसमें हम ज़्यादा घी नहीं डालेंगे, बस हल्का सा घी डालकर इसको लगातार इस तरह से चलाते रहेंगे। बस हमें इसकी हल्का सा कच्चापन निकालना है और इसकी जब आपको हल्की सी खुशबू आने लगे तो आप इसको फ्लेम को ऑफ कर दें। आपको ध्यान रखना है कि फ्लेम बिल्कुल भी हाई ना हो, आप इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर ही लगातार चलाते रहें। तो हमने यहाँ पर इसको चला लिया, इसमें हल्की हल्की खुशबू आने लगी थी। अब हमने इसे हल्का सा ठंडा कर लिया है। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें बस एक चीज़ मिलाएंगे, हम इसमें मिलाएंगे condensed milk. ये हमारे घर का बना हुआ कंडेंस्ड मिल्क है, तो इसमें आप सारा एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके डालें और उसके बाद इस कंडेंस मिल्क को कोकोनट पाउडर के साथ अच्छी तरह से इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसमें हम ना तो कोई चीनी डालेंगे ना शुगर पाउडर डालेंगे, कुछ भी मीठा डालने की ज़रूरत नहीं है, बस कंडेंस मिल्क खुद ही मीठा होता है तो उसी से ये लड्डू मीठे हो जाएंगे। तो अभी यहाँ पर ये थोड़ा सूखा सूखा लग रहा है तो हम इसमें और डाल देते हैं, जितनी ज़रूरत है उस हिसाब से हम इसमें डालते जाएंगे, सारा एक साथ नहीं डालेंगे क्योंकि अगर ये ज़्यादा गीला हो गया तो फिर लड्डू ठीक से नहीं बनेंगे। तो हम इसे पहले मिक्स कर लेते हैं, फिर हम आपको दिखाएंगे। हमने यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। सारा कंडेंस मिल्क जितना भी था हमारा, ये 200 ग्राम से थोड़ा सा कम था, तो ये सब इसमें लग गया है, बस बहुत थोड़ा सा हमारा बचा है।
तो आप अपने ज़रूरत के हिसाब से मिक्स कर लें। अगर आप कंडेंस मिल्क की रेसिपी देखना चाहते हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम दे देंगे, आप वहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद हम इन लड्डुओं को हाथों में इस तरह से थोड़ा सा मिक्सचर लेते हुए गोल गोल करते हुए इसका एक लड्डू बना लेंगे और ऊपर से कोट करेंगे नारियल के बुरादे से। तो आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा सा हमारा लड्डू बनकर तैयार हो गया है और हमें बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ी है। इसी तरह से हम बाकी के सारे लड्डू भी बना लेंगे। देखिए कितनी जल्दी और कितनी आसानी से ये लड्डू बन जाते हैं। साथ ही ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और आप सभी जानते हैं कि कोकोनट जो है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है, इसमें बहुत ज़्यादा ताकत होती है। तो इसी तरह से आप ये halwai जैसे coconut laddu बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर देखिए सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लिए हैं। I hope आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इस रेसिपी को ट्राई करें और फिर कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। इस रेसिपी को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स के बीच शेयर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इसी के साथ आप सभी को राधे राधे।